अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, तो आज हम बनाने जा रहे हैं ब्रेकफास्ट में semiya ka upma. बहुत ही टेस्टी हमारा ये आज का ब्रेकफास्ट बन रहा है। आप चाहे तो इसको स्नैक्स में भी आप खा सकते हैं, जब आपको छोटी भूख लगती है ना तो तब भी आप इसको बनाकर खा सकते हैं। बहुत ही जल्दी बन जाता है, बहुत ही ईजी रेसिपी है और बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और जल्दी से मुझे फॉलो करना ना भूलें। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पे ले लिया है भुना हुआ savai. मैंने यहाँ पे पाव किलो का savai लिया है। हल्का सा घी डाल के, मैंने एक चम्मच घी डाल के उसको हल्का सा भून के रख लिया है। बस बहुत आसान से हमको इसको भून लेना है। हमने यहाँ पे ले लिया है दो से तीन टमाटर और दो से तीन हरी मिर्च और एक मीडियम साइज़ के चॉप किए हुए ऑनियंस यानी कि प्याज। तो बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से हमारा ये रेसिपी बनने वाला है। एक कढ़ाई में हम डालेंगे एक चम्मच भर का ऑयल और एक चम्मच भर का घी। फिर नेक्स्ट डालेंगे आधा चम्मच भर का राई, एक चम्मच भर का ज़ीरा और थोड़े से कड़ी पत्ते। और जो ऑनियंस हमने काट लिया है वो हम इसमें डाल देंगे। तो जैसे आप upma बनाते हो बस थोड़ा सा इसमें हम इस तरह से ऐड करेंगे। बहुत टेस्टी हमारा यह upma बन जाता है। अब इसको हम हल्के से गोल्डन फ्राई कर लेंगे तब तक जब तक जो ऑनियंस है वो गोल्डन कलर में नहीं हो जाता, उस हिसाब से आप इसको फ्राई कर लें। नेक्स्ट हम डालेंगे टमाटर और हरी मिर्च और इसको भी हम अच्छे से गला लेंगे। जो टमाटर है वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे तब तक इसको हम गलाएंगे। एक चम्मच भर का इसमें नमक ऐड कर लेते हैं ताकि जो टमाटर है वो हमारे वो थोड़े से जल्दी गल जाएंगे। तो चलिए अच्छे से इसको मिक्सअप कर लेते हैं और हमारा यहाँ पे जो टमाटर है वो अच्छे से गल चुका है। अब हम यहाँ पर ऐड कर रहे हैं गर्म पानी। आप चाहे तो नॉर्मल पानी भी डाल सकते हैं, लेकिन अगर गर्म पानी डालते हो तो जल्दी upma बन जाता है और ज़्यादा आपको वेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो हमने यहाँ पे गर्म पानी ऐड किया है। जितना आपने savai लिया है उसी हिसाब से आप दो गुना आप इसमें पानी ऐड करोगे। तो अगर आप एक बॉल savai लेते हो यानी कि Semiya, तो उसी हिसाब से आप दो बॉल पानी लोगे, ठीक है। तो ये इसका रेशियो है वन इस टू टू का। तो आप इसको अच्छे से याद रख लीजिए। जब पानी अच्छे से बॉईल हो जाएगा, इसमें हमने भुना हुआ जो savai है यानी कि Semiya है वो हम इसमें डाल देंगे। तो एकदम हल्के से मैंने इसको भुना है, ज़्यादा मैंने इसको ब्राउन नहीं किया है, तो उसी हिसाब से आप भी भून लीजिएगा। तो अच्छे से इसको हम मिक्सअप कर देंगे और इसको हम गलने के लिए छोड़ देंगे स्लो फ्लेम पे। तो चलिए इसको हम ढक देते हैं और फ्लेम को हम स्लो कर देते हैं और पाँच से दस मिनट तक हमारा जो savai है वो गल जाएगा और हमारा ब्रेकफास्ट रेडी हो जाएगा। तो चलिए ओपन करके देखते हैं। दस मिनट हो चुका है, स्लो पे हमने रखे हुए है ना। बहुत इजी रेसिपी जो मैंने आपको दिखाया है। तो देख सकते हैं जो Semiya है वो बहुत ही अच्छे से गल चुका है, सारा का सारा पानी सोख हो चुका है हमारे Semiya में। तो हमारा यहाँ पे गर्मा गर्म Semiya का जो upma है वो बन के बिल्कुल रेडी हो चुका है। इसको आप गर्मा गर्म सर्व कीजिए, अपने फैमिली, अपने फ्रेंड्स, अपने मेहमानों को खिलाएं, खाएं और खुश रहें। मेरे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें और हाँ, कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। Thanks for watching.